प्रियो शत्य शत्य खकल सेवार नतुन शिले बासर अंतर गता सप्लिमेंटेदे रीडार और फूट्प्रिंस उदाउट फिट पार्टिर खमपूर्ण अखमी आलोसना आमी एई चैनेल अत आगबडाई शिलो जो दियो यार क्वेशनां चार्खम आमी आलोसना करा ना शिलो गतिके आजी आमी आमार एई वीडियो टो फूट्प्रिंस उदाउट फिटनाम और पार्टोर खमपूर्ण कोईशन अंचार कम आलोसना करीम गतिके एई वीडियो टोलोई खकलोकोगे आदरोनी जनाईशु। प्रथम प्रशन टोले आईशु। How did the invisible man first became visible? अदरिश्या मानुजन केने कोई प्रथम बार आवे visible बा दरिश्या मान होईशिल। एंचार हबो, Before stepping in some mud, बोकाद गशकार आगते, Griffin was completely invisible. Griffin खमपूर्ण पे अदरिश्या आशिल। But when he stepped in the mud, किद्धु जेतिया तेओं बोकाद गशकी शिल। He left his fresh muddy imprints of a pair of bare feet. तेओं एजोर उदंग भरीर खतेज बोकामए सिन्नाबूर एडिशिल। Which were seen by two boys, जीबूर्ने की दुजन लराय देखी बले पाईशिल। Being fascinated at the footprints appeared from nowhere. कुरबार परा देखा दिया पदसिन्नबरत आकरखित होई। The two boys followed him. दुजन लराय तेओं अनुखरन करिशिल। Until the footprints became fainter and fainter and totally vanished. पदसिन्नबर दुखरर परा दुखर अस्पस्टर परा अस्पस्ट होई। अध्रिष्या होई नोजुआ लोके खेई लराय दुजने पदसिन्नबर अनुखरन करिशिल। Easily escaping from them, तेओं लोकार परा अर्थार लराय दुजनर परा खहस भावे पलाय खारी, Griffin went into a big London store to wear some warm cloths. उमाल कापुर पिंदिबर कारणे, Griffin a Londoner एखन डांगर दोकान अत होमाई शिल। When all of the shopkeepers went after closing the door, जेतिया दर्जाखन बंदकोरी खकलो दोकानी बोर तारपरा गुशी गोई शिल। He dressed himself putting on shoes and overcoat and a hat, तेओं जोता दिघल, coat, tupi आधि पिंदिल होई शिल। Thus being visible, he slept on a pile of quilts, तेओं लेपर दमवर मातत होई पोई शिल। But he did not wake up early in the next morning, कि तेओं पिंदिना रातिपवा खुनकाले खार पुआ नाशिल। And he was visible to the people who came to work at the store of Rathipवा, जेतिया मानु दोकान होना काम पोरी बोले आई शिल। ये मानु हकल अर कारोने तेओं द्रिश्वयमान होई शिल। His landlord disliked him, तेओं मालिके तेओं बया पाई शिल। And tried to throw him off from his house अरो तेओं तेओं घरार परा उलियाई जिवा बिशार शिल। Being revengeful, ताते तेओं खंगुथी प्रतिखोत परायन होई शिल। Being revengeful, प्रतिखोत परायन होई, He set fire to his landlord's house तेओं तेओं तर मालिकर घरा जुगी लगाई शिल। Committing an unlawful act एनेकवा बयाईनी काम कोरी, He had to remove his clothes to escape without being seen from there, तार परा ने देखा कोई उलाइज जाबर करने, पलाइज जाबर करने तेओं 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 खकलो कापूर बोर फुली बलगा होई शिल। तीन्नां प्राश्ना, Why does Mrs. Hall find the scientist eccentric? Mrs. Hall ए बिख्यानी जनक क्यो, eccentric अद्बूत बाव विशित्र जन पाई, Being fully dressed up in Druryland, Druryland और खे theatrical दोकान अथ होमाई, तेओं खंपुन रुपे कापुरी पुन्दी ले जिल। अद्बूत खंपुन रुपे खास्पिंदी, एंड रॉबिंग दा सबकीपर आरू, दोकानी जनक डोकाईटी करी, Griffin went to the village of Iping, Griffin ए Iping नावर गाउलोई गुशिगोई शिल, and booked two rooms at an inn there, आर ताते एटा अतेतिहालात तेओं धुटा, कोथाली बुक कोरीशिल, भरात दोईशिल, the advent of an unfamiliar person to the inn in winter, was an unusual event, advent बुलिकोले आगमान अर्थभुजाई, हितकालात अतेतिहालात, एजन अशिनकी मानुवार आगमान, was an unusual event एटा, ओ खाधरन कोथाबा घटना आचिल, moreover, the person had an uncommon appearance, मानुजनार एटा ओ खाधरन छहरा, बेंदे जादी बंदा, ओ खाधरन छहरा आचिले, विच सर्प्राइज अल जिट्योनेगी, खकलोग के आशरित कुरीशिल, Mrs. Hall made every effort to be friendly with him, Mrs. Halle, तेओर लोग पंदुत्तकुलोग हबुलोई, खकलो प्रसेस्टा कोईशिल, but he did not respond well, किन्दे तेओं भाल खहरी दिया नाशिल, he said that तेओं कोईशिल जे, he had no desire to talk to her, ताय लगा कथापाते बुले तेओर कुनो इस्टा नाई बुली कोईशिल, and he had come there looking for solitude, solitude बुले निर्जनाता, विशारी तेओं तालोए आईशिल बुली कोईशिल, further he cited ताय अगलोए कोईशिल जे, he did not want any disturbance in his work, तेओं तेओं कामत कुनो दिखदारी पवाटू निविशारे, for all these reasons and strange behavior, एक हकलोगोर कारणर कारणयारो आशरित धरणर बेभाहर और बाबे, Mrs. Hall regarded the scientist ascentic Mrs. Halle खे विज्यानी जनक, अद्बुद्बा विशित्र विवेशना कुरिशिल, सरिडंग्रश्ण, what curious episode occurs in the study, study घरत बा पड़ा घरत की कोईटु होली की आशरित घटना घटे, the noises coming out from the study, evocates the clergyman and his wife early in a morning, study घरत बाबा, पड़ा घरत बाबा अहा, हुलस्तुलार बाबे, एदिन धातिपवा खुनकाले, धर्मजाज़कारो तेमरु घोईनिये के खार पाए, they come downstairs, तेमलो के खटखटी भोगाईज अलोलोई नामी आहे, and here the chink of money being taken from the clergyman's desk, धर्मजाज़कारो डेस कारो धर्मजाज़कारो डेस कर परा, कोनो बाए टका, उलिया एथकार खशकशनी खबदा तेलोगे खुनी बोलोई पाए, the clergyman wants to surprise the thief with a poker, धर्मजाज़कारो शुर्टु असरित कुरी दी बोलोई भिशारे, silently approaching and firmly gasping the poker, मने मने आगबाडियारो जोरेरे, डंडाटो खामुशी धोरी, the clergyman flinks open the door, धर्मजाज़कारो जने तत्खना दरजाटो खुली पेलाए, but he himself is surprised finding the room empty, किन्तु कोठाली टो खाली देखी तेव निजय आसरी थाए, they look all over the room, here the goटे कोठाली ते शाए, even of the chimney, but there is no one there, किन्तु तात कोनो नाए, surprisingly असरीद भावे, the desk is open, desk to खुला होया शिल, and the money is found missing, अरो टकाटो हराया शिल, the clergyman keeps wondering the rest of the day, गोटे दिन्टु clergyman जने एक अथा तोर भावे, असरीद होई थाकिल, it is the curious episode, एट वे असरीद भावे, घटना होये, पास्नांग प्रस्नात खुदी से, what extraordinary things happened at the inn, अतिती खालात की अखादरान घटना घटी शिल, clergyman अर घरत हुआ घटनार बादेव, अतिती खालातो बहुत धरन अर अखादरान घटना बोर घटी आशिल, मतिके खाईबर की बुली प्रस्ना खुदी से, एटु एंशाट वाखमान दिगल हबा, one morning the landlord and his wife were surprised to see the scientist door wide open which usually remained certain locked, हसरासर बंद होये थका विज्यानी जनर कथालीर दर जातु, एदिन रतिपवा खुला देखी, मालिक अरो तेवर घोईनी एक आशरित होई शिल, if somebody happened to enter his room, युल दिहें कुन बा तेवर कथाली तियाबा खुमाए, he became furious, तेवर अगनी फर्मा होई उठी शिल, they did not want to miss this opportunity, एए खुबीदाटू, जे दर्जा खुला होई आशे, खेए कोठाली तूर भितरत की होई थाके, अलब साइलुआर एक खुबीदाटू, तेवर लोके मिश्कोरीव विशरा नाशिल, they pipped round the door, तेवर दर्जारपरा जुमी जुमी भितरत साइशिल, and decided to investigate finding it empty, रो खेए कोठाली तूर खाली देखी, तेवर लोके, तादगोई तदंत करा तलासी करार कथा तेवर भाविशिल, जे कीनु घोटी थाके, they found dead, तेवर लोके पाईशिल जे, the cloths and the bandages of the scientists were lying about the room, खेए कोठाली तूर भितरत, विज्यानी जनर कापोर्कानी आरु खेए बेंडेज आदिबूर विश्यानाते पोरियाशिल, Suddenly Mrs. Hall hard sniff close to her ear, हटाते हे कोठाली भितरत, मिश्यानी तेवर क्यान और असरते जन कनोबाई हुंगी से तेनेकवा तेवर खुनीबपाईशिल अनुभव कोरिशिल, Just then, the hat on the bedpost jumped up, विश्यानार भरित, Then the bedroom chair became alive, ता विश्यान कोठाली वितरत्थका, जिखन सकी आशिल, हे सकी तो जीबनत होई उठीशिल, स्प्रीकिंग इन्टु दा एयर, बता हते घुरी घुरी, बता हते जपिया जपिया जपिया, चार्ज्ड एथार, इ अथा शकी खने, मिशेस हल अख थे दिशिल, When they turned away in terror, जेती आतंक त्यम लोग घुरी आईशिल, ताचियार pushed both of them out of the room, हे शकी खने थेली, दुयो जने के कठाली परा बाही कुरी दिशिल, स्लैम्ड दा डूर जोरीगे दो जाटो बंदकुरी शिल, मिशेस हल अल्मोस्ट फेल डाउन दा इस्ट्यार शिन फियार, आतंक ते अलपते खटखटीर परा मिशेस हल पोरी जुआ नासिल, शी वा सियो डेट, दा रूम वाज हांटेट बाइश्पिरिट्स, ताई निशित हुईशिल जे खेए कोठाली तुद भूतेव बा प्रतात्माई लंबी से, एंड दा इस्टेंज साइन्टिस हेड सम कनेक्शन विधित, आलुखे आसरील विग्यानिजनर एई कथाटुद, किबा कनेक्शन आसे, किबा हम्मंद आसे बुलिताई निशित हुईशिल, अल अधर अल्चो श्ट्रोंगली सास्पेक्टेट दा साइन्टिस्ट अभ वेविग्यानिजनर एटा हातासे, अन्यों हकोलो मानी हुँँ, खुब हंदे कुईशिल, प्रोडुशिंग रेडिकेस अल अफे सादेन, तत्खनात नगट्टका उलियाई दिया टू, वाज वान अब दा रिजन्स फर दिस एई टूर एटा कारणा शिल, त्यमा कथे कोईशिल तेहों लोग कुणो टका नाई, अब भावे देखा दिसिल, वा अलाई शिल, शी आग्ज हीम एबल्डा इस्टेंग हैपेनिंज गवेइंग अन दियार, तात घटीतका कहे आसरित घटनाबुर वर विखवे, ताय और तात मिशेश हले खे विज्यानी जनक खुदिसिल, देन ही बिकेम फेवरियास, ताज तेव प्रसंद भावे खंकोरी शिल, अगनी खर्मा होई शिल, त्रिव अफिस बेंडेजेस, तेवर बेंडेज बोर, विश्कार्स बुली गले दारीमोस, फोल्स नोज, मिशा, नाग जीबुर, तेवा कंधर अपरा जीखिनी बांदिलोई छिले, खे खकलो बुर तेवा खंगते दोलियाई पेलाई दिशिल, पीपल वेर हरीफाइड टु सीए हेडलेस पासंद, ता बिशात कांधर अपराखिनी जेतिया गोटेखिनी पेलाई जीले, तेवा मुर्नत का मानु होई बुरेल, तेनेकवा मुर्नत का मानु होग देखी, मानुबुर आतम किता होई शिल, वेन दा कंस्टेबुल एलोंग विट आदर पीपल ट्राइड टु एरेस्ट हिम, जेतिया सिपाहि जने आरो अन्या मनुबुरे, विज्यानी जनाक धरीबुले सेस्टा गोरिशिल, दा साइंटिस्ट बिकेम कंप्लेटली इन्विजिबुल, गृफिन वाचाना गोरिशिण क्रमो न दा सब्सक्राइड गोलिफ्णन, विज्यानी जनाक खंपुलन आदेशिय वहाि पोईशिल, विज्यानी जनाक खंपुल्ण अदिशिय हुई पोरिशिल, तेुलों यही भूख़ुआईशिल, एंड एस्केप दारोतार परा पलाई गोई शिल इस वेज दा एक्स्टा ओर्डिनरी हैपेनिक्स एबुरे अखादारन घटाना बुरा शिले जीवर नेगी हे अतेति हालात घोटी शिल सोयनंग प्रस्ण ग्रिफिन वाज रदर ए लोलेस पर्शन कोमेंट ग्रिफिन एजन आइन्न मना ब्यक्ति आशिल मनतव्य दियां बा, do you consider ग्रिफिन ए लोलेस पर्शन तुमी ग्रिफिन आइन्न मना ब्यक्ति ब्याइनी ब्यक्ति बुली विवेशना करा नेकी गिव रिजन्स पर यूर एंशार तमार उत्तरर हपके जुक्ति दिया ग्रिफिन एजन आइन्न मना ब्यक्ति नाशिल, he was properly a lawless citizen तेओ आशलते एजन ब्याइनी नागोरिक आइन्न मना ब्यक्ति आशिल, his unlawful acts probed him to be an anarchic तेओर ब्याइनी कामबुरे तेओक एजन नुईराज्य बादी बा अराजक ब्यक्ति हिसाबे प्रमान कुरिशिल his landlord did not like him, तेओर मालीके तेओक भालपुवाना शिल, and wanted to eject him, तेओक तार परा उलियाई दिवा विशारी शिल, इन्दी बेंच तार प्रतिखोच शोरी पे, he set fire to his landlord's house, तेओर मालीकार भरा जुईलगाची शिल, and ran away अरो पलाई गोई शिल he stole and robbed people being invisible, अद्रिश्चे होई तेओं मानुपरक डोकाईटी कुरिशिल, शुरी कुरिशिल, in a London store, London अरेखन दोकानात, he wore cloths and fed himself, इस्टिल दिली, तेओं शुरार दरे कापवर पिंदी शिल, आरो ताते खुआबुआ कुरिशिल, इन डुरी लेंड, डुरी नाम और लेंटो त्रस्टादोद, he went to a shop तेओं दोकाने कुर अरो वितरो खुमाईचिल, and came out wearing bandages, glasses, false nose, whiskers, and a hat, अरो तार वितरो परा तेओं बेंडेज, सस्मा, मिशा नाग, दारी मोस, तुपी आदी उलायाईचिल, एबर पिंदी, he became visible तेओ दिश्यमान होईचिल, and attacked and robbed the shopkeeper अरो दोकानी जनक, तेओं दोकाईटी कुरिशिल, आक्रमन कुरिशिल, then he robbed a clergyman, तायुषा तेओं धर्म जाजको को दोकाईटी कुरिशिल, Griffin also attacked Mrs. Hall and the village constable Mr. Jeffers, Mrs. Hall अरो गावरे शिपाही, Jeffers को, Griffin नामर है विज्यानी जने आक्रमन कुरिश When the police came to arrest him, जेतिया police है तेओं ग्रेप्तार कुरिबुले आईशिल, he became invisible, तेओं अध्रिश्या होईशिल, and flat away आरो पलाइगोईशिल, all the instances of his activities and behavior, तेओर कामकाजर, आरो तेओर आसरनर हकोलो, उदाहरन बोर, were against law, आईन और विपक्खे आशे, and he turned himself into a criminal, तेओं निजके आज जन बे आईनी व्यक्ति आशेल, हात्नांग प्राश्न दिया आशे, how would you assess Griffin as a scientist, तुमी Griffin अग एजन विज्यानी इसापे, केने कोई मुल्यांकन कोरीबा, पा किमान नमबर दिबा, Griffin had discovered how to make human body transparent, after making repeated experiments, बारे बारे परिखे निख्या कुरी, Griffin अभिश्का कुरीशिल जे, मानुहर देह, केने कोई सस्चा कुरीबा, पराजाए, नदेखा कुरीबा, पराजाए, Undoubtedly, it was a big achievement as a scientist, बिज्यानी सापे, एट्योएटा निखंदे, डांगोर फपलता आशिले, डांगोर प्रप्ति आशिल, but he did not utilize his great discovery for good and noble cause, किंतु तेह, भाल आरो महान कमर करोने तेह, एड महान अभिश्कार्टु तेह, किंतु बेभाहर करान आशिल, but only misused for personal benefits and harming others, मात्रा, ब्यक्तिकोता लाबालाब आरो अन्योग अपकार करीवर करोने तेह, खेई अभिश्कार्टु तेह, अपवेबहार कुरिशिल, being a so good scientist, इमान भाल बिज्यानी सापे, he contributed nothing to the society, तेह, खमासखनग, एको अरी होना जोगापो परानासिल, rather misguided it, बरांच तेह, खमासखनग, व खतनासिल, he used science without humanity, which perished हिम, तेह, मानवता भी हिन भाबे बिज्यानक बेभाहर कुरिशिल, जीतुए तेह, धंखर गराहलोई लोई गवेशिल, दास, खेईदरे, ग्रिफिन was a brilliant scientist, but immoral one, ग्रिफिन एजन, अथिख़य सोका, अथिख़य मोहन बिज्यानी आसिल, किन्तु, न experiments after experiments, ग्रिफिन नमर बिज्यने जने पोरिख्यार पर पोरिख्या सलाई लोई गवेशिल, to probe that प्रमान कोरिवलोई जे, the human body could become invisible, मानुहर खरीड़क अदुष्या कोरिवा पराजा, 600 कोरिवा पराजा, तार करोने ग्रिफिने पोरिख्यार पर पर पोरिख्या सलाई लोई ग ट। वग्लास एषटा, ग्रिफो बिफिने खरीच अधै मानुष्या पर पोरोई लोई एशेफ्या, ति को बिफिख्यार पर प। आया बोलीखी न मतिए शेंड़ ब्रत पोराज पीव fim the muddy imprints of a pair of bare human feet on the steps of a house गहर एखन और हटकटित मानुहर उदंग भरीर हतेज बोकामोय शिन्न देखी लरादुजन आशरी दोई चिल और आकर्खित होई चिल दे फाउंड no one nearby तेम लोके काखत काको पुआ नाचिल है but the footprints were appearing from nowhere किन्दु कोरबार परा खेई पतासुन नबर उलाई आहिया शिल they followed the footprints खेई पतासुन नबर अनुखरन कोरिशिल until they became fainter and fainter and vanished finally असपस्टा परा असपस्टा होई अधिश्या होई नुजुआ लोके तेम लोके खेई पतासुन नबर अनुखरन कोरिशिल why did Griffin decide to slip into a big London store Griffin was working on roads without any clothes he was fully naked, the air was bitterly cold and the air was bitterly cold it was mid winter in London and he could do nothing without clothes चारू कापूर नूहाँ के तेओं एको कुरीबा परानाशिल So he decided to enter a big London store हे कारण तेओं लोंड़न रेखन डांगर दोकनाथ खुमाई जाबुले हिद्धान दोलोई छिले To wear some warm clothes उमाल कापूर पिंदी बर कारणे After the store was closed दोकानखन बंदा हुआर पासत He wore some comfortable garments there and slept तेओं ताते किसमान अरामदय कापूर पिंदीलो इसिल आरो ताते हुईपूर इसिल इगारनांग प्रस्ण What did Griffin do in the shop of a theatrical company Theatrical company एटार दोकानाथ Griffin ए की कुरिसिल Griffin escaped from the big London store removing all his cloths हकोलो कापूर कानी खुली Londoner है डांगर दोकानाथ परा Griffin पलाय आई शिल Now he was wandering without cloths in the winter of London Londoner है खितकाल और हमयात कोनो कापूर नुभा के तेओं राष्टा राष्टे त्या गुरिफुरी आशिल He then decided to find not only cloths तेओं या मात्र कापूरे विशारी बोले खित्दान तो लुआ नाशिल But also something that would hide the empty space above his shoulders अथा डिंगी आरू मुख्टुक जाते धाकीबा परा खिबा बस्तु पुआ जाई खेई बस्तु खिनियो तेओं विशारी बोले कापूर मात्र नुए डिंगी आरू मुख्टु धाकीबा पर बस्तु तेओं विशारी बोले खित्दान तो लुए शिले बेंडेज, कोला सस्मा, मिशा नाक, दारीमोष, डांगर टुपी आधी खोकलु तेओं पिंदितार परा उलाया ही शिल ये अल्चो एटेग्ड दा सबकीपर एंड इस्टोल अल इस मानी तेओं दोकानी जनाक अक्रमोन कोरिशिल अर तार परा तेओं खोकलु तकाव शूर कोरिशिल बरणांग प्रश्णव, वाट हैपन तो जेफार्स वेन ही ट्राइट तो केच ग्रीफिन, दा साइन्टिस्ट। ग्रीफिन नामर बिज्ञानी जनाक धोरिबले शेष्टा कोरिटे जेफार्स वर की घोटिशिल जेफिन नामर बिज्ञानी जनाक धोरिबले शेष्टा कोरिशिल जनान देखी बन्नुँगारा ब्यक्तिक भोई पलाई जेफार्स नामर खे सिपाय। जना हंगर खोरिबलो लगाओ अशिल तन्यों धोरिबलो कारोने ग्रीफिन हीट हीम बाई बिलोज ग्रीफिन तन्यों भुककवाइशिल भुकु आईशिल, जी भुकु बोर्ने की केम फ्रम नोहेर कॉरबार पर आईशिल देखाना पाये जेफर्से, एंड जेफर्स वाज नॉक्ड अनकॉंचियस फाइनेली, आरू खे भुकु आई भुकु आई जेफर्स अक असेतन कोरी दिशिले गिर्फिनी. मालिक अरू घुएनी एक मिसेश हले विज्यानी जनर रूमत की देखिशिल, वान मर्निग अरू ते अरू घुएनी एक मिसेश हल असरी थोईशिल, फिच ने एउजुएली रिमेइट शाट एनलॉरू खेसरासर मंद होई तका विज्यानी जनर कोठाली दर्जाटू एदेन दर्तिपवा खुला देखि मालिक अरू ते ओर घुएनी एक मिसेश हल आसरी थोईशिल, देखि राउंड दा दोर एंड डिचाइड तो इन्बेस्टिगेट फाइदिट एम्टी। ते ओलेके दर्जार परा भीतरा जुमी शाइशिले आरू खाली देखि पलाई हेई कोठाली तलासी कोरी बोले तदंत कोरी बोले कीनु घटी थाके विशारी उलिया बोले ते ओल जार परा बुजिबा परा गोईसिल जे बिज्ञानी जन बहु आगो ते तार परा उटीसिल दे सोडेट ते वलेके देखिसिल जे दा क्लॉट्स एंड बेंडेजेश डेट धी अल्वेज वर वेर स्ट्रेंजली लाइंग एबाउल द रूम हदाय पिन्दी थका का कापूर आरू बेंडेजबूर विश्रना ते परिथका तेंग लोके तात देखिबुलुए पाईसिल गोधिके ए आसेले फूट्प्रेंस उदाउट्फिटर क्वेशन एंचार हाकुरू तमालेके भाल पाईशा तोदी भाल पाईशा तेले लाइक शेर निश्वा कुरिबा आजी वेलुए आईसू धन्यवाद